Hello and good morning everyone, welcome to GRS Technical. तो कैसे हो आप सब? आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ कुछ न्यू इंग्लिश के वर्ड्स शेयर करने वाली हूँ जो कि आपके बेहद काम आने वाली हैं। सो आज के इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगती हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना समय गंवाए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला इंग्लिश वर्ड है हमारा प्रपोज, जिसे हम इंग्लिश में प्रोनाउंस करते हैं प्रपोज। प्रपोज प्रपोज का मतलब होता है प्रस्ताव रखना, ठीक है, प्रस्ताव रखना। अगर आप किसी चीज़ को लेकर के किसी के सामने प्रस्ताव रखते हैं तो उसका मतलब होता है प्रपोज। नेक्स्ट वर्ड है हमारा पर्पस। ये प्रपोज और पर्पस दिखने में बिल्कुल सिमिलर लगता है, लेकिन उसके मायने जो हैं वो बहुत ही अलग-अलग होते हैं। अभी जैसे कि मैंने आपको बताया प्रपोज का मतलब होता है प्रस्ताव रखना, वहीं पर्पस का मतलब होता है इरादा, ठीक है, और इरादा को इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं पर्पोज, ठीक है, पर्पस। नेक्स्ट वर्ड है हमारा ऑनेस्टी। ऑनेस्टी जिसे हम इंग्लिश में प्रोनाउंस करते हैं ऑनेस्टी। ऑनेस्टी मीन्स ईमानदारी। अगर किसी व्यक्ति के अंदर ईमानदारी है तो उसे हम ऑनेस्ट पर्सन बोलेंगे, ठीक है, तो वो हो गया ऑनेस्टी। नेक्स्ट वर्ड है हमारा इम्पोज। इम्पोज मतलब होता है थोपना। अगर आप किसी चीज़ को लेकर के कुछ किसी को बोलते हो कि तुम्हें ये काम करना है, करना है, करना ही पड़ेगा, इट मीन्स कि you are imposing that person. Imposing means थोपना, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है फॉरगिव। फॉरगिव मतलब होता है माफ़ करना। माफ़ करने को इंग्लिश में बोलते हैं फॉरगिव। फॉरगिव, फॉरगिव मीन्स माफ़ करना। नेक्स्ट वर्ड है एलमेंट। एलमेंट मीन्स बीमारी। अगर किसी इंसान को किसी चीज़ की बीमारी है, इट मीन्स एलमेंट, ठीक है। इलनेस तो हम सभी जानते ही हैं कि वो बीमारी होती ही होती है, लेकिन न्यू इंग्लिश वर्ड में एलमेंट मीन्स बीमारी होती है। एंड एलमेंट को हम प्रोनाउंस कैसे करते हैं तो एलमेंट। नेक्स्ट वर्ड है बैचलर। बैचलर, बैचलर मीन्स कुंवारा। अगर कोई व्यक्ति कुंवारा है तो उसे हम बैचलर बोलेंगे। नेक्स्ट वर्ड है बार्गेन। बार्गेन मतलब होता है मोल भाव, ठीक है। जैसे कोई अगर व्यक्ति है, सौ रुपये का सेब है, आप मोल भाव करा करके अस्सी रुपये करा रहे हो, तो इट मीन्स कि you are bargaining about apples. Apple के लिए आप बार्गेनिंग कर रहे हो, मोल भाव कर रहे हो, ठीक है। मोल भाव को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? बार्गेन। नेक्स्ट वर्ड है ब्रदर। ब्रदर मीन्स भाई, ठीक है। भाई को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ब्रदर बोलते हैं। एंड ब्रदर का प्रोनाउंसिएशन ब्रदर होता है, ब्रदर, ब्रदर, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है सफरिंग। सफरिंग, सफरिंग मीन्स होता है पीड़ा, कष्ट। अगर कोई किसी चीज़ से जूझ रहा है, सफ़र कर रहा है, तो उसको हम लोग बोलेंगे पीड़ा, कष्ट वह सह रहा है, ठीक है। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बहुत ही यूज़फुल इंग्लिश के वर्ड सिखाए हैं जो कि बिल्कुल सिंपल हैं और लेकिन उसके मायने भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आप डेफिनेटली रेगुलर डे के लिए यूज़ करते ही होंगे। सो अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। सो मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, घर पर रहिएगा, स्टे सेफ स्टे होम। जय हिंद, वंदे मातरम।